तो क्या हाल चाल है दोस्तों, मेरा नाम है विमल और आप देख रहे हैं technovimal यूट्यूब चैनल। तो दोस्तों आज का ये college review वीडियो होने वाला है Dr. Panjabrao Deshmukh Krishi Vidyapeeth, जिसे PDKV AKOLA के नाम से भी जानते हैं। और आज के इस वीडियो में उस कॉलेज से रिलेटेड सारी जानकारी, सारी इन्फॉर्मेशन बताऊंगा, तो आप वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करना, लास्ट तक पूरा देखना। और इस वीडियो को बनाने में मेरी हेल्प की है मेरे ही बैचमेट, जिनका नाम है सौरभ शिंदे, जो कि वो वहाँ से दो सेमेस्टर की पढ़ाई करके आए हैं। पहले उन्होंने वहाँ पे एडमिशन लिया था, तो वहाँ से वो ट्रांसफ़र लिए थर्ड सेमेस्टर में एम पी के वी राहुरी में, हमारे कॉलेज में। तो तो मैंने उनसे ये सारी डिटेल्स के बारे में पूछा है कि वहाँ की क्या फ़ीस स्ट्रक्चर है, हॉस्टल की फैकल्टी कैसी है, एडमिशन कैसे होता है, और M S C E T के कट ऑफ कितने जाते हैं। तो उन्होंने बहुत अच्छे तरीके से बताया मुझे। तो मैं आपको इस वीडियो में सारे रियलिटी के बारे में बता दूंगा। और मैं बता देता हूँ कि अगर ट्रांसफ़र लेना आपको तो भी आप आसानी से ले सकते हैं। अगर आपके मार्क्स कम आते हैं सी ई टी में और आपको टॉप का कॉलेज नहीं मिलता है, बेसिकली जो मेन चार कॉलेजेस हैं महाराष्ट्र के एग्रीकल्चर के, उससे रिलेटेड बहुत सारे प्राइवेट कॉलेजेस हैं, पर जो मेन चार कॉलेज हैं, पहला जो है एम पी के वी राहुरी, और दूसरा है PDKV AKOLA, तीसरा वी एन एम के वी परभनी और चौथा एक दापोली का कॉलेज है। तो ये जो चार मेन कॉलेज हैं, तो इसमें अगर एडमिशन पाते हैं आप और अगर एम पी के वी में एडमिशन लेना चाहते हैं ट्रांसफ़र के थ्रू, तो आपको अपने दो सेमेस्टर के स्टार्टिंग में आपको अच्छा परफॉर्मेंस करना पड़ता है। तो उसका प्रोसेस बहुत ही सिंपल है। अगर आप ट्रांसफ़र लेना चाहते हैं तो सिंपली अगर आपके आपने टॉप किया है दो सेमेस्टर में, तो आप आसानी से कुछ एप्लीकेशन फ़ी वगैरह करके अपने डीन के परमिशन के थ्रू आप दूसरे कॉलेज में एडमिशन ले सकते हैं। अगर आप इनके अलावा किसी और कॉलेज में एडमिशन पाते हैं प्राइवेट कॉलेज में, तो मुश्किल होता है, वहाँ से ट्रांसफ़र नहीं हो सकते। अगर इन चारों में से किसी में भी अगर एडमिशन पाते हैं तो ट्रांसफ़र ले सकते हैं। तो चलिए अब मेन वीडियो पे आते हैं, इस कॉलेज की रिव्यू देख लेते हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं इस कॉलेज की stats और ranking के बारे में। ये कॉलेज जो स्टैब्लिश हुआ था नाइनटीन सिक्सटी नाइन में, तो ये काफ़ी पुराना कॉलेज है। एम पी के वी राहुरी के जितना पुराना कॉलेज है, तो काफ़ी अच्छा फेमस कॉलेज है यहाँ का। और इसकी जो यू एन आई रैंकिंग थी दो हज़ार अठारह की चार सौ छप्पन थी, तो अभी काफ़ी थोड़ी अच्छी इम्प्रूव हुई है यहाँ की रैंकिंग। और इसका जो कैंपस एरिया है पूरा, वो आपका सात हज़ार एकड़ में फैला हुआ है। अगर आप विज़िट करेंगे तो आप देखेंगे कि जो बारिश के महीने में सारे कॉलेज बहुत सारे अच्छे खासे हरे भरे रहते हैं, तो यहाँ कॉलेज भी बहुत अच्छा खासा पेड़ वगैरह लगाया गया है, पूरा फुल ग्रीनरी आपको मिल जाएगी इस कॉलेज में। तो जो थोड़ा गर्मी में इस कॉलेज में प्रॉब्लम होती है, क्योंकि जो वहाँ पे थोड़ा ज़्यादा गर्मी पड़ती है, तो उसके लिए आपको दिक्कत आ सकती है, पर आपको ठंडी और बारिश के मौसम में बहुत ही अच्छा वेदर रहता है वहाँ का।
और यहाँ की CONNECTIVITY देख लेते हैं तो CONNECTIVITY बहुत अच्छी खासी CONNECTIVITY यहाँ से मिल जाती है, क्योंकि ये जो कॉलेज है अमरावती और अकोला के हाईवे पे स्थित है। वो या तीन किलोमीटर के दूर पे यहाँ पे अकोला का बस स्टॉप है, तो वहाँ से आसानी से एडमिशन के लिए आ सकते हो रिक्शा वगैरह करके। तो अगर आप ट्रेन से आना चाहते हैं तो ट्रेन की सुविधा भी बहुत ही अच्छी है। आपको अकोला जंक्शन बहुत ही पास मिल जाएगा, चार किलोमीटर के दूर पे, तो वहाँ से उतर के आप रिक्शा वगैरह करके आसानी से आ सकते हैं एडमिशन के लिए। और यहाँ की फ़ीस स्ट्रक्चर देख लेते हैं तो यार फ़ीस स्ट्रक्चर मैं आपको बता देता हूँ, कोई भी फिक्स नहीं रहता है। बहुत सारे लड़के कमेंट करने लगते हैं कि यहाँ की हॉस्टल की फ़ी कितनी है। अलग अलग फ़ीस कोई नहीं होती है। अगर आप जो फ़ीस यहाँ की है वही सेम हमारे कॉलेज की भी फ़ीस रहती है। जितने भी जो चार मेन कॉलेजेस हैं तो चारों के मेन कॉलेजेस के फ़ी जो है सेम ही रहती है। तो जो स्टार्टिंग में अगर एडमिशन लेते हैं तो फर्स्ट ईयर में आपको जो उसमें tuition fees plus hostel fees और उसमें कोई स्पोर्ट लाइट का सब ऐड करके ट्वेंटी फाइव थाउजेंड फ़ीस जो निकल के आती है, तो उतनी आपको देनी पड़ेगी स्टार्टिंग में फर्स्ट सेमेस्टर में। और सेकेंड सेमेस्टर में थोड़ी फ़ीस वहाँ की कम हो जाती है, करीबन आपको चौदह से पंद्रह हज़ार रुपये देने पड़ते हैं। और उसमें से जो स्टार्टिंग में ही आपकी हॉस्टल की फ़ी ले लेते हैं तो आपको सेकेंड टाइम पे वो पूरी उतनी फ़ीस इतनी नहीं लगती, इसलिए कम हो जाती है फ़ीस सेकेंड टाइम पे। तो फर्स्ट ईयर का मतलब पूरा कंप्लीट ईयर की बात करें तो चालीस से पैंतालीस हज़ार में आपका बीटेक फर्स्ट ईयर का पूरा कंप्लीट हो जाता है। तो चार साल आपको पढ़ाई करना है तो उसका मल्टीप्लिकेशन करके निकाल सकते हैं कि चार साल कितने खर्चे आने वाले हैं। और मेस की फ़ी बता दूँ आपको तो यहाँ पे कंपैरेटिव मेस नहीं है, तो उसके लिए अलग से सर्विस आपको मिलती है। मेस की फ़ी भी बहुत ही कम आती है, लगभग पंद्रह सौ रुपये के अराउंड आपकी मेस की फ़ी हो जाती है, तो उसकी टेंशन नहीं है। खाने में बहुत ज़्यादा खर्चा नहीं होता यहाँ पे, बहुत ही सस्ता खाना है और अच्छा खाना है। अब मोड ऑफ एडमिशन देख लेते हैं। मोड ऑफ एडमिशन जो होम टाउन के बच्चे हैं उनका M C R M S C E T का एग्ज़ाम देना पड़ता है, ये तो सभी को पता था, जो महाराष्ट्र के सभी को पता है। या ये तो हो गई बात जो होम टाउन के बच्चे हैं उनको एम एस सी ई टी से एडमिशन होता है। और जो बच्चे अदर स्टेट के हैं अगर वो एडमिशन लेना चाहते हैं तो उनको आई सी आर का एग्ज़ाम देना पड़ता है। तो उसके लिए आई सी आर के एग्ज़ाम में आपको अच्छे खासे मार्क्स लाने पड़ते हैं। आप काउंसलिंग के थ्रू यहाँ पे एडमिशन ले सकते हैं। और यहाँ के कटाप देख लेते हैं तो सी ई टी का कटाप यहाँ का थोड़ा हाई जाता है, ये भी क्योंकि अच्छा खासा फेमस कॉलेज है महाराष्ट्र के एग्रीकल्चर से रिलेटेड, तो यहाँ का भी कटाप काफ़ी हाई जाता है। अगर आप ओपन कैटेगरी में हैं तो आपको मान के चलिए पचानवे के करीब आपको परसेंटाइल लाने पड़ेंगे यहाँ पे एडमिशन लेना है। तो अगर आप ओ बी सी में हैं तो नब्बे परसेंटाइल आप मान के चलिए कि वहाँ तक ही रहता है आपका ये कटाप जाएगा। तो उतना आप बना के रखिए, मार्क्स उतना लाइए, अच्छा खासा प्रिपरेशन करिए सी ई टी के एग्ज़ाम का, तो आपको आसानी से एडमिशन मिल जाएगा। तो यहाँ की स्ट्रीम्स देख लेते हैं, कॉलेज कौन कौन सी स्ट्रीम्स ऑफर करता है जिसमें आप एडमिशन लेके पढ़ाई कर सकते हैं। तो सबसे पहले आपका यहाँ पे फेमस है जो B S C A G, B Tech A G से और M S C P H D, तो ये चारों चीज़ें फेमस है। तो यहाँ पे बी एस सी ए जी के अलावा B S C horti, B S C biotechnology भी कर सकते हैं। और अगर आप एम टेक में करना चाहते हैं मास्टर तो एम टेक भी कर सकते हैं यहाँ से। और पी एच डी का भी अच्छा खासा सुविधा यहाँ पे मौजूद है, तो पी एच डी में एडमिशन ले सकते हैं एम एस सी के बाद से भी। स्पोर्ट फैसिलिटी भी काफ़ी अच्छी है यहाँ की, आपको सारे ग्राउंड्स वगैरह बहुत ही वेल मेंटेन ग्राउंड वगैरह सब मिल जाएंगे। अच्छा खासा स्पोर्ट आप बना सकते हैं और अच्छा खासा यूनिवर्सिटी और स्टेट लेवल तक भी खेल सकते हैं। सारे स्पोर्ट यहाँ पे मौजूद है। आपको छोटा अच्छा खासा जिम मिल जाएगा, रनिंग के लिए आपको ग्राउंड मिल जाएगा, आपको क्रिकेट, फुटबॉल, बास्केटबॉल, वॉलीबॉल सारे ग्राउंड यहाँ पे मौजूद है। इंडोर के भी सारे अच्छे खासे गेम मौजूद है यहाँ पे, तो आप उसमें पार्टिसिपेट कर सकते हैं और अपना गेम बना सकते हैं। उसके अलावा यहाँ पे प्लेसमेंट देख लेते हैं, तो प्लेसमेंट काफ़ी अच्छा नहीं है। मैंने इनकी वेबसाइट पे देखा था तो प्ले ये बता यहाँ पे काफ़ी अच्छा रिव्यू मिला था इनको प्लेसमेंट में। दो हज़ार अठारह में कुछ बच्चे अच्छा खासा रिव्यू दिए यहाँ पे कि दो हज़ार अठारह में पचास परसेंट से ज़्यादा बच्चे जो उनका प्लेसमेंट हुआ है, पर ऐसा कुछ नहीं है। मैंने सौरभ से पूछा तो उन्होंने बताया कि सेम हमारे कॉलेज के जैसा ही बीटेक का प्लेसमेंट होता है। बीएससी का तो बहुत ही मुश्किल रहता है, बीटेक वालों का कुछ जो प्राइवेट लिमिटेड कंपनियां हैं महिंद्रा की और जो एनडीआर की जो ट्रैक्टर कंपनियां हैं उन उन्हीं के द्वारा प्लेसमेंट होता है, उन्हीं कंपनी आती हैं कॉलेज में। जो बहुत ज़्यादा क्रिटिकल होता है प्लेसमेंट यहाँ का, जो बच्चे टॉपर्स होते हैं मैक्सिमम उन्हीं का प्लेसमेंट होता है इसमें यहाँ पे। और ज़्यादातर बच्चे यहाँ पे हाई स्टडी के लिए आते हैं, तो ज़्यादा कोई दिक्कत नहीं है प्लेसमेंट का। और अगर हाँ केवल प्लेसमेंट के लिए आप इस कॉलेज को ज्वाइन कर रहे हैं तो बिल्कुल भी सही नहीं है। यहाँ पे अगर आप रुक के पढ़ाई करना चाहते हैं अगर अपने हाई स्टडी के लिए, तो काफ़ी अच्छा कॉलेज है, काफ़ी अच्छा माहौल है पढ़ाई का, तो उसके लिए आप ज्वाइन कर सकते हैं ये कॉलेज। चलिए आपको हम बता देते हैं यहाँ की फैकल्टी कैसी है। तो जो सबसे पहले यहाँ के जो वाइस चांसलर हैं डॉक्टर वी एम भाले, जो कि खुद एक प्रोफेसर हैं, एच ओ डी हैं एच डब्ल्यू सी डिपार्टमेंट के। और इसके अलावा जितने भी यहाँ के टीचर हैं वो काफ़ी अच्छे एक्सपीरियंस वाले हैं, सभी के पास पच्चीस से तीस साल का एक्सपीरियंस है टीचिंग करने का, तो काफ़ी अच्छा नॉलेज है सभी टीचर के पास, जो कि अच्छा खासा पढ़ाई कराते हैं। और एक चीज़ यहाँ की फैकल्टी में बहुत अच्छी है, अगर आपको रिन्यूएबल एनर्जी में डिपार्टमेंट में अगर आपको ज़्यादा इंटरेस्ट है तो सौरभ ने बताया था कि वहाँ की जो रिन्यूएबल एनर्जी का डिपार्टमेंट तो काफ़ी अच्छा है। आपको वहाँ पे प्रैक्टिकल के लिए सारी चीज़ें वहाँ पे मौजूद हैं, तो वहाँ पे अच्छा खासा लैब वगैरह सब है रिन्यूएबल एनर्जी का। और कॉलेज भी खुद रिन्यूएबल एनर्जी को काफ़ी सपोर्ट करता है, तो अगर आपको इंटरेस्ट है रिन्यूएबल एनर्जी में तो आपको तो आप आसानी से वहाँ पे एडमिशन ले सकते हैं। अब चलिए यहाँ की हॉस्टल और मेस के बारे में बात कर लेते हैं। तो हॉस्टल आपको मैं बता दूँ एक बॉयज़ हॉस्टल है जिसमें चार बिल्डिंगें हैं। आपको एक ही कॉलेज है वहाँ पे बॉयज़ हॉस्टल बीटेक के लिए, और जिसमें आप सारे चारों साल एक ही हॉस्टल में बिताना पड़ेगा आपको। हॉस्टल भी अच्छा खासा व्यवस्था है, आपको सारे चौबीस घंटे लाइट, बिजली, पानी वगैरह सब मिल जाएगा और उसके टेंशन नहीं है। और फ्री वाईफाई भी है हॉस्टल पे, तो आप आसानी से आप वाईफाई वगैरह यूज कर सकते हैं। और गर्ल्स हॉस्टल भी एक ही है जिसमें सारे स्ट्रीम्स के जो गर्ल्स रहती हैं सभी को एक ही हॉस्टल में रखा जाता है, चाहे वो बी एस सी ए जी से हो, बीटेक के हो, हॉर्टी के हो या बायोटेक्नोलॉजी के हो, सभी को एक ही हॉस्टल में रखा जाता है। वहाँ के भी हॉस्टल काफ़ी साफ़ सुथरा है।
तो आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी रहने में। और पीजी वगैरह वालों के लिए अलग से हॉस्टल है, उसका प्रॉब्लम नहीं है आपको। मेस के बारे में थोड़ा सा मैंने स्टार्टिंग में बता दिया था आपको कि यहाँ पे कोऑपरेटिव मेस नहीं है, उसके लिए आपको सर्विस दी जाती है। दूसरे कोई ऑनर है वहाँ पे मेस चलाते हैं, तो उनके यहाँ आपको खाना खाना जाना पड़ेगा और उनको कुछ अपनी फ़ी महीने की जो पे करनी पड़ती है, तो मैक्सिमम फ़ीस वहाँ की पंद्रह सौ रुपये ही आती है। तो खाने में ज़्यादा खर्चा नहीं है और खाना वगैरह भी अच्छे खासा साफ़ सुथरा तरीके से बनाते हैं, तो उसके लिए आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। थोड़ी सी जो प्रॉब्लम आती है स्टार्टिंग में, जो अदर स्टेट के लड़के होते हैं उनके लिए प्रॉब्लम आ सकती है, क्योंकि थोड़ा सा खाना चेंज होता है अदर स्टेट का महाराष्ट्र से, तो थोड़ी सी आपको देखनी पड़ेगी दो तीन महीने, उसके बाद आपको अच्छा लगने लगेगा खाना। और एक चीज़ जो प्रॉब्लम आती है, जो अदर स्टेट लड़के होते हैं उनको प्रॉब्लम आती है मराठी में, तो उसकी भी आपको टेंशन नहीं लेनी है कि यार मराठी नहीं आती कैसे करेंगे पढ़ाई। तो मैक्सिमम जो टीचर है वो इंग्लिश में सिखाते हैं, कुछ एक दो प्रोफेसर रहते हैं जो मराठी में एक्सप्लेन करते हैं, तो आप आसानी से सीख जाएंगे मराठी वगैरह भी। तो आपको क्या करना है, आपको एक दो अच्छा खासा फ्रेंड बनाने हैं हॉस्टल पे, और वहाँ पे उनको बोलना है भाई जो रेगुलर जो वर्ड्स होते हैं उनको सिखा दे, तो आप आसानी से सीख के एक दो महीने में समझने लगेंगे मराठी। और भाई साहब फेस्ट वगैरह तो अच्छा खासा होता ही है। कॉलेज का एक अच्छा खासा ऑडिटोरियम है, और कॉलेज में एक आपको बताना भूल गया कि एक अच्छा खासा यूनिवर्सिटी का लाइब्रेरी भी है, तो उसका भी आप फ़ायदा उठा सकते हैं। एक कंप्यूटर लैब भी है, और जो भी पूरे चौबीस घंटे वाईफाई वगैरह रहता है वहाँ पर भी, तो उसका भी आप फ़ायदा ले सकते हैं। फेस्ट में आपको सारे जो फेस्टिवल्स वगैरह होते हैं बहुत अच्छे खासे मनाए जाते हैं। अगर आप फेस्ट की वीडियो देखना चाहते हैं तो कुछ यूट्यूब पे वीडियो अवेलेबल हैं, तो उस वहाँ से जाके आप देख सकते हैं। फेस्ट वगैरह बहुत ही अच्छा खासा मनाया जाता है और इनका अच्छा खासा ऑडिटोरियम है, सब सारे फेस्ट वगैरह वहीं पे ऑर्गेनाइज होते हैं। तो सारे जो चीज़ें हैं वहाँ के स्टूडेंट ही करते हैं, और जो चारों साल के बीटेक के लड़के होते हैं वही ऑर्गेनाइज़ करते हैं, वही सब अपना काउंट्री वगैरह निकाल के वही लोग फेस्ट वगैरह ऑर्गेनाइज़ करते हैं। तो दोस्तों ये थी वीडियो इस कॉलेज से रिलेटेड, जो कि मुझे जितनी भी इन्फॉर्मेशन यहाँ के कॉलेज के बारे में पता थी मैंने आपको इस वीडियो में एक्सप्लेन कर दिया है। तो उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। तो अगर आप हमारे चैनल पर नए आए हैं, अगर पहली बार ये वीडियो को देख रहे हैं, तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करे बिना मत जाना और वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना। तो अगर आपको कोई भी डाउट रह गया है तो अगर हमसे पूछना चाहता है तो हमें आप इंस्टाग्राम पे एट technovimal पे आप हमें शेयर कर सकते हैं अपने क्वेश्चन में, आपको उम्मीद करूँगा क्वेश्चन का आंसर देने के लिए। अगर आपको मीम्स और कुछ डबिंग वीडियो देखने हैं तो हमें फॉलो कर सकते हैं इंस्टाग्राम पे भी। तब तक के लिए धन्यवाद।